आज हम बिना कूटे, बिना खींचे और बिना बेले एकदम टेस्टी Chorafali पट्टी और Chorafali फ्लेवर की नमकीन सेव बनाएंगे, जो बहुत ही आसान है और एक ही आटे से हम दोनों रेसिपी बनाएंगे जो झटपट बन जाती है। तो इस दिवाली पर कुछ नया और डिफरेंट बनाना चाहते हो तो Chorafali पट्टी और Chorafali sev एक बार ज़रूर ट्राई करना।
जय जिनेंद्र सभी को। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Chorafali फ्लेवर की सेव और पट्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ डेढ़ कप बेसन लिया है। तो अभी ये एक कप भरकर लिया है जो ढाई सौ एम एल वाला कप है और ये सवा सौ एम एल वाला कप है। तो सारे बेसन को हम एक बार अच्छे से छन्नी से छान लेंगे, जिससे आटा लगाने वक्त एक भी लम्स नहीं बनेगा। तो हमें अच्छे से छान लेना है। साथ में हम इसमें आधा कप उड़द दाल का आटा ऐड करेंगे। तो ये उड़द दाल का आटा अभी दिवाली पर कोई भी किराना शॉप में आराम से मिल जाएगा। अगर नहीं है तो आप मिक्सचर बाउल में भी पीसकर फिर मैदे वाली छन्नी से छान कर ऐड कर सकते हो। तो आटे का मेज़रमेंट हमें परफेक्ट लेना है, डेढ़ कप बेसन और आधा कप उड़द दाल का आटा। अब इसमें वन फोर्थ टी स्पून नमक ऐड करेंगे, तो नमक की मात्रा कम ऐड करेंगे। और इसमें वन फोर्थ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा पापड़ खार ऐड करेंगे। अगर पापड़ खार नहीं है तो आप बेकिंग सोडा भी ऐड कर सकते हो। और वन फोर्थ टी स्पून हींग डालकर आटे में सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हमें मोयन ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और मीडियम सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो आटा लगाने वक्त हमें पानी थोड़ा-थोड़ा ऐड करना है, क्योंकि ये आटा काफ़ी चिकना होता है, तो पानी हम ध्यान रख कर ऐड करेंगे जिससे आटा गीला ना हो जाए। अब थोड़ा और पानी ऐड करेंगे और मीडियम सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो आटे में हमने उड़द दाल का आटा ऐड किया है, तो उड़द दाल काफ़ी चिकनी होती है, तो उस हिसाब से आटा थोड़ा चिकना बनेगा। पर इस तरह से हम आटे को अच्छे से मसलते हुए मिक्स करेंगे। तो ये आटे को हमें इसी तरह हल्का हल्का फेंटते जाना है। तो ये प्रोसीजर हमें दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मसल देना है, जिससे जो भी लम्स होंगे वो सारे निकल जाएंगे और आटा हमारा एकदम स्मूथ बनेगा। और इस तरह से आटा अच्छे से मसलने से पट्टी और सेव दोनों हमारी एकदम क्रिस्पी और क्रंची बनेगी। अब आटा चिकना है तो हम थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे और आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे आटा हाथ में चिपकेगा नहीं। तो हल्का हल्का ऑयल लेंगे और सारा आटा हम एक साथ में मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हल्का ऑयल लगा लेंगे तो फिर आटा हाथ में चिपकेगा नहीं। तो सारा आटा हमें इस तरह से मिक्स कर लेना है। अब आटे को हमें सेव बनाने के सांचे में भरना है। तो यहाँ सेव बनाने के सांचे में तीन तरह की अलग-अलग जाली आती है। एक एकदम बारीक होती है, एक मीडियम साइज़ की है और एक ये गाठिया बनाने वाली बड़ी छेद वाली है। तो हम मीडियम साइज़ की जो छेद है वो जाली का यूज़ करेंगे। तो जाली को हम ऑयल से ग्रीस कर देंगे और फिर जाली के स्टैंड में रख देंगे और सांचे को भी हमने ऑयल से ग्रीस कर दिया है, तो इसे हम पैक कर लेंगे और आटे को हम अच्छे से भर लेंगे। तो सांचे में जितना आटा आएगा उस हिसाब से हम आटे को सांचे में भरेंगे और जो बच जाएगा वो आटा हम दूसरी पट्टी बनाएंगे तब उसमें ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा आटा ज़्यादा है तो उसे हम निकाल देंगे और उसे हम ढक कर रखेंगे जिससे आटा सूखेगा नहीं और सांचे को हम बंद कर लेंगे। और अब हम पहले सेव बनाएंगे। तो यहाँ ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए। गैस की फ्लेम भी मीडियम टू हाई रखेंगे और इस तरह से सांचे को घुमाते हुए ऑयल में हम सेव बनाएंगे और अपोजिट डायरेक्शन में कर देंगे जिससे सेव अलग हो जाएगी। अब हम जाली की मदद से पलट पलट कर मीडियम टू हाई फ्लेम पर क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। तो एक बैच फ्राई करने के लिए डेढ़ से दो मिनट लगेगी। तो सेव को हमें इसी तरह पलट पलट कर दोनों बाजू से क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेना है और सेव का कलर हमें चेंज नहीं करना है, सिर्फ क्रिस्प हो जाए तब तक हमें फ्राई करना है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे और इसी तरह हम दूसरा बैच को भी फ्राई कर लेंगे। तो वापस हम गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इस तरह से सेव को हम ऑयल में गिराएंगे। तो देखिए आटा परफेक्ट होगा तो सांचे में से गिराने वक्त बिल्कुल डिफ़िकल्ट नहीं लगेगा और आसानी से गिर जाएगा। अगर आटा ज़्यादा नरम होगा तो आटे में लम्स हो जाएंगे, तो ध्यान रखकर आटा हमें लगाना है। तो देखिए ये बैच को भी हमें पलट पलट कर क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेना है। तो इसी तरह हम इतने आटे में से पाँच से छः बैच में इतने सेव बनाकर फ्राई कर लेंगे। तो हमें इस तरह से Chorafali sev बनाने के लिए ना हमें आटे को कूटना है और ना ही बेलना है। तो इस तरह से हम सेव एकदम झटपट बना सकते हैं। तो गर्मा गर्म सेव के ऊपर हम मसाला स्प्रिंकल करेंगे। तो मसाला बनाने के लिए बाउल में हम आधी टीस्पून काला नमक ऐड करेंगे और थ्री फोर्थ टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप स्पाइसी खाना चाहो तो आधी टीस्पून स्पाइसी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हो। अब मसाला अच्छे से मिक्स करने के बाद इस तरह से सेव के ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे। और इसी तरह मैंने दूसरा बैच भी फ्राई कर लिया था, तो उसके ऊपर भी हम इस तरह से मसाला स्प्रिंकल कर लेंगे और एक बार हाथ से इस तरह से तोड़ लेंगे। तो ज़रूरत लगे तो हम मसाला और भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए ये सेव कितनी क्रिस्पी बनी है और खाने में भी एकदम क्रंची है, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसी तरह हम और बैच भी फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से Chorafali फ्लेवर की सेव बनाने से हमें ना Chorafali बनाने के लिए आटे को कूटना है, ना ही हमें बेलना है और ये झटपट बन जाती है और Chorafali का फ्लेवर भी आ जाएगा। तो हमें एक से दो बैच फ्राई करके मसाला स्प्रिंकल कर लेना है जिससे अच्छे से चिपक जाएगा। तो देखिए यहाँ बैच फ्राई हो चुका है। अब इसी आटे से हम पट्टी बनाएंगे। तो मैंने इस तरह वाली जाली ली है और सांचे में भर दिया है। अब हम इस तरह से ऑयल में पट्टी गिराएंगे। तो गैस की फ्लेम हमें पट्टी बनाने वक्त स्लो टू मीडियम रखनी है, ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं रखना है क्योंकि ये पट्टी थोड़ी थिक होती है तो क्रिस्प होने में टाइम लगता है। तो हमें स्लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है जिससे ये अच्छे से अंदर तक क्रिस्प हो जाएगी। तो ये पट्टी फ्राई होने के लिए दो से तीन मिनट लगेगी। तो देखिए ये बैच फ्राई हो चुका है और अच्छे से क्रिस्पी हो गई है। तो इसके ऊपर भी हम मसाला स्प्रिंकल कर लेंगे। तो एक ही आटे से मैंने दोनों रेसिपी आपके साथ शेयर की है। तो आप भी इस दिवाली पर Chorafali पट्टी या फिर नमकीन सेव जो पसंद है वो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। और तोड़ने से भी पता चल जाता है कि कितनी क्रिस्पी बनी है। और ये पट्टी और सेव बिल्कुल ऑयली नहीं बनती है, तो इसे आप एयरटाइट कंटेनर में भरकर पंद्रह से बीस दिन तक एंजॉय कर सकते हो।